आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इम्पॉर्टेंट है और यूज़फुल है, क्योंकि आज मैं बात करने वाली हूँ gemstone के बारे में। gemstone जिसे हम रत्न भी कहते हैं, उसे हम पहनते हैं as a pendant, as a ring. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि gemstone कैसे वर्क करता है, हर नंबर के हिसाब से कौन सा gemstone सही होता है, यदि gemstone बहुत एक्सपेंसिव है तो उसका substitute stone कौन सा होता है, हर gemstone को किस मेटल के साथ पहनते हैं, कब पहनते हैं, कैसे पहनते हैं और उसके बेनिफिट्स क्या-क्या होते हैं। Hi, this is Priyanka Kuumar and welcome once again to my channel. यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने सजेशंस, अपने सुझाव नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। यदि Numerology के लिए आप मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो मेरे वेबसाइट numberworks डॉट कॉम के थ्रू आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू भी मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। और हाँ, सब्सक्राइब भी कीजिए। तो आइए पहले मैं बताती हूँ कि gemstone वर्क कैसे करता है। जब हम सन रेज को प्रिज्म के थ्रू देखते हैं तो एक सेवन कलर स्पेक्ट्रम फॉर्म होता है with two invisible colours, infrared and ultraviolet. ये जो नाइन कलर्स होते हैं ये कॉस्मिक मैट्रिक्स फॉर्म करते हैं जो कि एसेंस होता है सोलर सिस्टम का। जो नाइन प्लैनेट्स हैं वो रेजोनेट करते हैं इन सारे कलर्स की एनर्जी के साथ। हर प्लैनेट को कोई ना कोई स्टोन, कोई ना कोई gemstone असाइन किया हुआ है। तो जब आप एक पर्टिकुलर प्लैनेट के gemstone को पहनते हैं, उसके कॉरस्पॉन्डिंग gemstone को जब आप पहनते हैं तो उस प्लैनेट की जो कलर्ड लाइट का वेवलेंथ होता है वो मैच करता है उस gemstone के रेडिएशन के साथ, और वो gemstone उसके cosmic energy को एब्जॉर्ब करता है और आपकी बॉडी में वो आपके स्किन के थ्रू ट्रांसमिट करता है। तो इस तरीके से कोई भी gemstone वर्क करता है। अब आप ये सोचेंगे कि सन रेज में सारी लाइट्स अवेलेबल हैं, हमारे स्किन वो लाइट एब्जॉर्ब कर रहा है, तो फिर gemstone की क्या ज़रूरत है? तो ये ठीक वैसे ही काम करता है जैसे यदि आपको रेडियो पे कोई एक पर्टिकुलर चैनल सुनना होता है तो आप उसकी फ्रीक्वेंसी को ट्यून करते हैं। तो वैसे ही यदि आपको एक पर्टिकुलर प्लैनेट की एनर्जी चाहिए होती है, आपको उसे स्ट्रेंथन करना होता है, तो आप उसके कॉरस्पॉन्डिंग gemstone को पहनते हैं ताकि ये उसकी जो कलर की एनर्जी है उसे एब्जॉर्ब करे और उसे सीप इन करे आपके बॉडी के अंदर, वो सारे पॉजिटिविटी लाने के लिए, वो पॉजिटिव इम्पैक्ट लाने के लिए।
क्लियर है? तो आइए अब मैं बात करती हूँ कि हर नंबर के हिसाब से कौन सा प्लैनेट होता है और उसका कॉरस्पॉन्डिंग स्टोन कौन सा होता है। सबसे पहले बात करते हैं नंबर वन के बारे में। नंबर वन के वो सारे लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में फर्स्ट, टेंथ, नाइनटीन्थ या फिर ट्वेंटी एट्थ को, या फिर वो लोग जो लियो होते हैं उनका रूलिंग प्लैनेट सन होता है। सन जिसे हम किंग का भी नाम दे देते हैं, एक हॉट प्लैनेट है। इसका जो स्टोन होता है वो होता है रूबी यानी कि माणिक। ये एक रेड कलर का स्टोन होता है, ओपेक होता है। इसे आप फर्स्ट टाइम आप संडे के दिन पहनते हैं और इसे गोल्ड में पहना जाता है राइट हैंड के रिंग फिंगर में। जो इसके बेनिफिट्स हैं ये आपको आपकी फैमिली मेंबर्स के साथ आपके रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग करता है, ये आपके स्पाउस के साथ के आपके रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग करता है। इसके अलावा सन के जितने भी एट्रीब्यूट्स होते हैं ये आपको कॉन्फिडेंस देता है, ये आपको विल पावर देता है, ये आपको नेम दिलाता है, फेम दिलाता है, ये आपकी समाज में आपकी एक पोजीशन बनाता है, ये आपको हेल्थ बेनिफिट्स भी देता है, चाहे आपके मेटाबॉलिज्म को सही करना हो, आपके ब्लड प्रेशर को ये सही करता है। तो इतने सारे ये रूबी के बेनिफिट्स होते हैं। कोई भी स्टोन को पहनने के पहले उसे प्यूरिफाई करना या उसे सैनिटाइज करना या उसे एक्टिवेट करना बहुत ज़रूरी होता है। आप उसे चाहे जो भी नाम दे दें, उसे हम या तो पंचामृत में या फिर आप जिस भी रिलीजन को फॉलो करते हैं उसके होली वाटर में आप उस स्टोन को रखते हैं। आप उसे चार पाँच घंटे भी रख सकते हैं। यदि कोई स्टोन यदि सुबह में पहनना होता है तो आप उसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। उसके बाद उसे क्लीन करके अपने हाथ में रख के आप जो भी यति मंत्र पढ़ना चाहते हैं तो वो भी पढ़ सकते हैं, या फिर आप जिस भी सुप्रीम पावर को मानते हैं, बिलीव करते हैं, उन्हें याद करके वो पॉजिटिव थॉट लेकर आप उसे पहन सकते हैं। एक और बात यहाँ मैं बहुत ही क्लियर कर देना चाहती हूँ कि कोई भी स्टोन पहनने के पहले वो आपको सूट करता है या नहीं, ये ज़रूर चेक करना चाहिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वो आपको वैसे ही रिजल्ट दे जैसे कि वो दूसरों को दे रहा है। तो इसीलिए पहले आप उसे कुछ तीन चार दिन अपने पास रखिए और देखिए कि वो आपको कैसे वाइब्रेशंस देता है, और तभी आप उसे अपने स्किन से टच कराइए। यदि रूबी एक्सपेंसिव आपको लगता है तो इसका substitute stone होता है गार्नेट, आप वो भी पहन सकते हैं और प्रोसेस सेम होता है। आइए अब मैं बात करती हूँ नंबर टू के बारे में। नंबर टू के वो सारे लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में सेकेंड, इलेवन, ट्वेंटियथ या फिर ट्वेंटी नाइन्थ को, या फिर वो लोग जो कैंसेरियन होते हैं, उनका रूलिंग प्लैनेट मून होता है। मून आपके इमोशन को कंट्रोल करता है, तो इसका जो स्टोन होता है वो वाइट पर्ल होता है, जिसे कि आप मंडे इवनिंग फर्स्ट टाइम पहनते हैं। अपने राइट हैंड के लिटिल फिंगर में इसे पहना जाता है।
जो वाइट पर्ल के बेनिफिट्स हैं वो आपको आपके इमोशंस को शांत करते हैं, आपके इमोशंस को वो बैलेंस करते हैं, ये आपके मूड स्विंग्स को कंट्रोल करते हैं, डिप्रेशन को कंट्रोल किया जाता है मून के थ्रू। ऐसी जितनी भी प्रॉब्लम होती है माइंड से रिलेटेड, आपके इमोशन से रिलेटेड, उन सब में वाइट पर्ल वर्क करता है। यहाँ एक बात मैं आपको बता दूं कि यदि आपको आपके इमोशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं है या आपको डिप्रेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप यदि वाइट पर्ल पहनेंगे तो आप कभी-कभी ऐसा भी होता है, जो कि मैंने देखा है कि लोग फिर बहुत ही डल फील करने लगते हैं, लेज़ी फील करने लगते हैं, उन्हें लगता है कि अब लाइफ में करने के लिए कुछ नहीं है, थोड़ी इस तरीके की वाइब्रेशंस आने लगती है। तो इसीलिए ये ज़रूर चेक कीजिए कि आपके लिए वो स्टोन है या नहीं। यदि आप बहुत ही शांत स्वभाव के हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप यदि नंबर टू के हैं तो भी आप पर्ल पहनिए, आपको फिर ज़रूरत नहीं है मून के पावर को और स्ट्रेंथन करने की। तो ये इंडिविजुअल रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही पहना जा सकता है। यदि कोई ऐसा इंसान जो नंबर टू का नहीं है लेकिन उसमें एंगर इश्यूज हैं, तो उसे भी कहा जाता है वाइट पर्ल को पहनने के लिए, क्योंकि ये आपके एंगर को भी कंट्रोल करता है। तो कोई भी gemstone पहनने के पहले आप कंसल्ट कीजिए किसी अच्छे न्यूमरोलॉजिस्ट से या एस्ट्रोलॉजर से, आप जिसको भी बिलीव करते हो, क्योंकि वो आपकी इंडिविजुअल रिक्वायरमेंट क्या है उसके हिसाब से ही स्टोन देंगे। और दूसरी बात यह है कि यदि आपको वो स्टोन आपको कह भी दिया जाता है पहनने के लिए, तो भी आप उसकी वाइब्रेशन सही है कि नहीं ये ज़रूर चेक कीजिए, अपने पास रखिए कुछ दिन और उसके बाद ही उसे आप अपने स्किन से टच करने दीजिए, एज अ pendant या एज अ ring पहनिए। वाइट पर्ल को पहनने के लिए भी आप उसे पहले एक्टिवेट कीजिए या सैनिटाइज कीजिए, प्योरीफाई कीजिए, आप उसे उसके बाद ही पहन सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि आप उसे सिल्वर में पहन सकते हैं लिटिल फिंगर में, उसका substitute stone होता है मून स्टोन। अब मैं बात करती हूँ नंबर थ्री के बारे में। नंबर थ्री के वो लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में, थर्ड, ट्वेल्थ, ट्वेंटी फर्स्ट या थर्टीएथ को, या फिर वो लोग जो कि पाइसेस होते हैं या फिर सेजिटेरियस होते हैं, उन्हें रूल करता है जुपिटर, जो कि एक विजडम का प्लैनेट है और उसका कलर येलो होता है, तो उसका जो स्टोन होता है वो येलो सफायर होता है। येलो सफायर को पहना जाता है राइट हैंड के फोर फिंगर यानी कि इंडेक्स फिंगर में, थर्सडे को गोल्ड में। इंडेक्स फिंगर ये जुपिटर का फिंगर होता है, जिसे कि हम ये समझ सकते हैं कि जब कोई गुरु होता है तो आपको समझाने के लिए इस तरीके से बोलता है, तो
येलो सफ़ायर को।
फोर फिंगर में पहना जाता है, गोल्ड में पहना जाता है, थर्सडे को पहना जाता है।
ये आपको जो बेनिफिट्स हैं वो आपकी फाइनेंशियल ग्रोथ को इम्प्रूव करता है, आपकी विजडम को इम्प्रूव करता है, आपके हार्ट में वो पैशन लाता है। इसीलिए बहुत बार ऐसे लोगों को भी ये सजेस्ट किया जाता है जिनकी शादी नहीं हो रही है, वो आपको हेल्थ बेनिफिट्स भी देता है, वो आपके स्टमक से रिलेटेड इश्यूज़ को सही करता है, वो आपकी स्किन से रिलेटेड इश्यूज़ को भी सही करता है। उसका जो substitute stone है वो सिट्रिन होता है। उसके अलावा नंबर थ्री का स्टोन एमेथिस्ट भी होता है, जिसे सैटरडे को पहनते हैं, राइट हैंड के मिडिल फिंगर में पहनते हैं, लेकिन एमेथिस्ट को सिल्वर में पहना जाता है। ये सारे जो टॉक्सिक चीज़ें होती हैं लाइफ में उसे दूर करता है, नेगेटिविटी को दूर करता है, फाइनेंशियल ग्रोथ देता है। और ये इसकी जो सबसे खूबसूरती ये है कि ये बहुत ही आ, सस्ता है और इसके कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। आप ऐसे भी एमेथिस्ट को अपने घर में रख सकते हैं। ये नेगेटिविटी को दूर करता है, आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी लाता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि क्या हम ये gemstone पहन लेंगे तो आ, हमारी लाइफ में सब कुछ बदल जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप यदि gemstone पहन लेंगे तो बस आपकी लाइफ में लक ही लक आ जाएगा। कर्म तो आपको करना ही पड़ेगा, काम तो आपको करना ही पड़ेगा, मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी, क्योंकि ये जो सारे स्टोन्स हैं ये आपको सपोर्ट करते हैं आपके लक में। ये ऐसा नहीं है कि आप पहन कर और आराम से बैठे रहेंगे ये सोच के कि मैंने तो ये स्टोन पहन लिया और अब मेरे लाइफ में सक्सेस आना चाहिए। इतनी जल्दी सक्सेस, बैठे बैठाए सक्सेस नहीं मिलता है, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। और वर्क gemstone इतनी जल्दी नहीं करता है, वो भी धीरे धीरे ही वर्क करता है। तो इसीलिए आपको मेहनत करनी है। ये सारी जो चीज़ें हैं वो आपको सपोर्ट करने के लिए, ठीक वैसे ही जैसे यदि आप कोई मोबाइल फ़ोन लेते हैं और उसमें आप बहुत सारे ऐप्स डालते हैं, लेकिन यदि मोबाइल फ़ोन ही ख़राब हो जाए, वो वर्क नहीं करे, तो क्या ऐप्स काम करेंगे? नहीं करेंगे ना। तो इसीलिए आपको काम करना ज़रूरी है, आपको मेहनत करनी ज़रूरी है। ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपको सपोर्ट करती हैं, आपके प्लैनेट्स को स्ट्रॉन्ग करती हैं, उस प्लैनेट की ब्लेसिंग्स आपको देती हैं, एनर्जी आपको देती हैं, ताकि आप सही डायरेक्शन में काम करें। तो इसीलिए gemstone पर आप फुल्ली रिलाई मत कीजिए कि मैंने पहन लिया है तो सब चीज़ ठीक हो जाएगा। आप मेहनत बरकरार रखिए। अब मैं बात करती हूँ नंबर फोर के बारे में। नंबर फोर के वो लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में फोर्थ, थर्टींथ या ट्वेंटी सेकेंड या फिर थर्टी फर्स्ट को। उन्हें रूल करता है यूरेनस। उनका जो कॉरस्पॉन्डिंग स्टोन होता है वो होता है गोमेद, या उसे हम इंग्लिश में हेसोनाइट भी बोलते हैं। ये रस्ट कलर का होता है, वाइन कलर का होता है। इसे पहनते हैं राइट हैंड के रिंग फिंगर में, गोल्ड में, और इसे आप फर्स्ट टाइम सैटरडे को पहन सकते हैं। इसे भी प्यूरिफाई करके, एक्टिवेट करके पहना जाता है। इसका जो substitute stone होता है वो जिरकोनिया होता है, आप उसे भी पहन सकते हैं।
जो हेसोनाइट होता है, गोमेद जिसे हम कहते हैं, उसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। वो आपको हेल्थ बेनिफिट्स भी देता है, वो स्टमक से रिलेटेड इश्यूज में वो आपको हेल्प करता है, नेगेटिविटी से आपको दूर रखता है, जो सडन एनिमीज बन जाते हैं उनसे आपको बचाता है। अब मैं बात करती हूँ नंबर फाइव के बारे में। नंबर फाइव के वो लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में फिफ्थ, फोर्टीन्थ या फिर ट्वेंटी थर्ड को, उन्हें रूल करता है मर्क्यूरी। नंबर फाइव के वो लोग भी होते हैं जो जेमिनाई होते हैं या फिर वर्गो होते हैं, उनका भी रूलिंग प्लैनेट मर्क्यूरी होता है। नंबर फाइव के लोगों के लिए जो स्टोन होता है वो पन्ना या एमरल्ड होता है। ये ग्रीन कलर का होता है स्टोन और इसे आप सिल्वर में या गोल्ड में भी पहन सकते हैं। इसे आप अपने राइट हैंड के लिटिल फिंगर में या फिर रिंग फिंगर में भी पहन सकते हैं। एमरल्ड जो होता है वो आप में कंसंट्रेशन बढ़ाता है, वो आप में इंटेलिजेंस बढ़ाता है, वो फोकस देता है। एमरल्ड आपको वेल्थ देता है। बहुत बार ऐसा भी होता है जो नंबर फाइव के लोग नहीं हैं उन्हें भी ज़्यादा फोकस लाने के लिए, इंटेलिजेंस लाने के लिए हम सजेस्ट करते हैं एमरल्ड पहनने के लिए। स्पेशली यदि जो स्टूडेंट्स होते हैं जिनमें कंसंट्रेशन की कमी होती है तो उनके लिए भी एमरल्ड अच्छा होता है। तो जो एमरल्ड होता है वो थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, तो उसका सब्सटीट्यूट भी आप जान लीजिए, आप पेरिडॉट पहन सकते हैं या फिर जेड पहन सकते हैं। तो ये जो प्लैनेट्स के हिसाब से जो जेम स्टोन होते हैं इसे आप रिंग की तरह भी पहन सकते हैं और इसे आप pendant की भी तरह पहन सकते हैं। इसे अच्छे से एक्टिवेट करके पहनिए। और एक और बात का ध्यान रखिए कि स्टोन ऐसा भी नहीं कि आप बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव ले लीजिए, क्योंकि इसकी जो एनर्जी होती है वो पाँच छः साल के बाद धीरे-धीरे कम होने लगती है। तो एडवाइजेबल तो यही होता है कि आप स्टोन चेंज कर लें या फिर आप उसे रीएक्टिवेट करें, लेकिन उसमें ज़्यादा पैसा वेस्ट करना मैं तो बिल्कुल भी एडवाइस नहीं देती हूँ कि आप बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव खरीदिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि यदि जो बहुत ज़्यादा कॉस्टली स्टोन नहीं रहते हैं वो आपको अच्छे वाइब्रेशंस नहीं देते हैं। हाँ, वो आप ज़रूर चेक कीजिए कि वो कहीं से टूटा फूटा नहीं हो, सही हो, क्लियर हो, उसकी वाइब्रेशंस आपने चेक कर ली हो। और बहुत बार ऐसा भी होता है कि वो नॉर्मल स्टोन होते हैं लेकिन आपको बेनिफिट्स आपको पूरे देते हैं, इसीलिए उसे चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि जेम स्टोन से सक्सेस आएगा क्या, Numerology से लक आएगा क्या। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको ये बताने वाली हूँ कि Numerology से लक कैसे आता है और बाकी के नंबर्स के कॉरस्पॉन्डिंग जेमस्टोन्स कौन से हैं, उसके बेनिफिट्स कैसे हैं और उसे किस मेटल में पहना जाता है और कब पहना जाता है। तो मेरा नेक्स्ट वीडियो देखना मत भूलिए, जिसमें कि मैं आपको बाकी number six, number seven, number eight और नंबर नाइन के बारे में बताने वाली हूँ। तो till then take very good care of yourself and stay safe.